Hello guys, welcome back to our YouTube channel Forensic with Priyanka. Please guys, video को लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आए तो please do like, share and comment on the video as well as SUBSCRIBE the channel. तो guys, our today topic is pugmark impressions. आज हम जानेंगे कि what is pugmarks, why it is useful to study the pugmarks, okay guys, and the type of the pugmarks. तो आइए जान लेते हैं pugmarks क्या होते हैं। जो ये, जो ये वर्ड है pugmarks, it is the combination of two word, pug and marks. Pug means foot and marks means impression. तो जो ये टर्म है pugmarks, इसको हम यूज करते हैं मोस्ट ऑफ द एनिमल्स के फुटप्रिंट को रेफर करने के लिए। जो pugmarks एक टर्म है, इसको हम यूज करते हैं मोस्ट ऑफ द एनिमल्स के फुटप्रिंट को रेफर करने के लिए, ओके। और जो pugmarks हैं गाइस, उनको हम पॉ मार्क्स भी कहते हैं। The pug marks are also known as paw marks, okay guys. जैसे एवरी ह्यूमन के, ठीक है, जो फिंगरप्रिंट होते हैं यूनिक होते हैं, एज वेल एज उनके क्या होते हैं, जो फुटप्रिंट होते हैं वो यूनिक होते हैं। इसी तरह से जो एनिमल के pugmarks होते हैं ये भी इंडिविजुअल होते हैं एक इंडिविजुअल एनिमल के लिए। इसीलिए हम जो ये pugmarks हैं इनको यूज करते हैं for identification purpose. Every individual animal has a distinct pugmark and as such this is used for identification. Okay, जैसे हम फिंगरप्रिंट को, फुटप्रिंट को ह्यूमन के आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज करते हैं, इसी तरह से हम pugmarks को एनिमल के आइडेंटिफिकेशन के लिए, एनिमल को इंडिविजुअलाइज करने के लिए हम क्या करते हैं, pugmarks की स्टडी करते हैं, pugmarks को यूज करते हैं। Spoor, Spoor क्या है, करेक्ट नेम है to refer the pug marks except tiger, ठीक है। टाइगर को छोड़कर जितने भी एनिमल्स हैं उनके जो pugmarks होते हैं, Paw print होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, Spoor के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट, अब हम जानेंगे फुटप्रिंट। अगर ये ह्यूमन के हैं तो हम बोल देंगे फुटप्रिंट, और अगर एनिमल के हैं देन हम बोलेंगे pugmark. तो गाइस देखिए, जैसे ये क्या है, फुटप्रिंट है, ये बेयर फुट के साथ बने हुए हैं, इसीलिए ये इसको बोलते हैं footprint. And it is individual for individual.
human. Next, this is the shoe marks. जैसे फुटप्रिंट होते हैं वो यूनिक होते हैं, सेम इसी तरह से जो शू मार्क्स होते हैं जो शू की हेल्प से बनते हैं, जब पर्सन्स ने शू बियर किए हो, किए हुए हों तब बनते हैं, तब हम उस केस में बोलेंगे उनको शू मार्क्स, और अगर बेयर फुट से बनेंगे तब बोलेंगे हम फुटप्रिंट। एज वेल एज इसी तरह से जो अपने व्हीकल्स होते हैं और उनके जो इम्प्रेशंस होते हैं, ठीक, उनके जो टायर के इम्प्रेशंस होते हैं उनको बोलते हैं हम टायर मार्क्स, लाइक जैसे इस पिक्चर में दिखाया गया है। और ये भी क्या होते हैं, यूनिक्स होते हैं। इसी तरह से जो अपने बिग एनिमल्स होते हैं उनके जो फुटप्रिंट होते हैं मींस पग मार्क्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, यूनिक होते हैं। जैसे देखो इस पिक, इन दोनों इमेजेस में शो किया गया है, these are the pug marks. अब जानते हैं guys nature of pug marks कि किस किस टाइप के पग मार्क्स होते हैं, ठीक। There are following types of pug marks. First sunken pug marks, second surface pug marks, number third negative pug marks. ठीक है गाइस, अब जानते हैं हम इन तीनों टाइप्स के बारे में वन बाय वन। तो गाइस अगर आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आ रहा हो तो please do like, share and comments on the video as well as subscribe the channel. These are the sunken pug marks because it is 3D of nature, 3D in nature. These are the surface pug marks, it is 2D in nature. Next अब हम जान लेते हैं डिटेल्स में विद डेफिनेशन। तो सबसे पहले हम जानेंगे sunken pug marks. These type of pug marks are most commonly found. जो शंकन टाइप के जो पग मार्क्स होते हैं गाइस वो मोस्ट कॉमनली हमें क्या होते हैं, मिलते हैं, ठीक। When the impressions of the pug caused in mud, dust, sand and snow and other similar surfaces, then these impressions will be depressed और 3D type, so known as sunken pug marks. देखो गाइस, जब जो इम्प्रेशंस होते हैं पग के, अगर वो कॉज होते हैं, अगर वो बनते हैं कहाँ पर, मड में, डस्ट में, सैंड में, स्नो में या फिर ऐसे ही किसी सिमिलर सरफेस पर, तो ये क्या होते हैं, ये जो इस टाइप के जो इंप्रेशंस होते हैं वो डिप्रेस्ड होते हैं सरफेस में, मतलब अंदर की साइड क्या होते हैं, डिप्रेस्ड होते हैं, और इस वजह से ये क्या होते हैं, थ्री डी नेचर के होते हैं, इसीलिए हम इनको संकन पग मार्क्स कहते हैं, ठीक है। So it is known as sunken pug marks. Next, surface pug marks क्या होते हैं? If the pug marks is produced by deposition of material like dust, dirt, blood, colored powdery substance, etc. on hard and smooth surfaces giving rise 2D prints, then these type of pug marks are known as surface pug marks. देखो गाइस, जब जो पग मार्क्स मतलब कि जो फुटप्रिंट होते हैं किसी एनिमल के, अगर वो कवर है, अगर उनके फुट जो हैं वो, अगर उनके जो पग हैं वो कवर है किसी कलर्ड सब्सटेंस से, ब्लड से, डर्ट से या फिर डस्ट से या फिर इसी तरह के किसी अदर सब्सटेंस से, तो जब वो किसी सरफेस पर मूव करेंगे तो जो कलर्ड सब्सटेंस है वो और उन कलर्ड सब्सटेंस की हेल्प से जो प्रिंट बनेगा तो वो क्या है, सरफेस पर लीव होते जाएंगे। जब वो मूवमेंट करेंगे किसी सरफेस पर तो क्या है, उनका जो कलर्ड मटेरियल है वो उस सरफेस पर लीव होता चला जाएगा, छूटता चला जाएगा। और इस तरह से जो कलर्ड, जो कलर्ड प्रिंट होंगे या फिर डस्ट के, डर्ट के या फिर ब्लड के या फिर कोई भी कलर्ड पाउडरी सब्सटेंस के, तो वो क्या है, सरफेस पर हमें मिलेंगे। ठीक है, तो इस टाइप के जो प्रिंट्स होते हैं वो टू डी नेचर के होते हैं, इसीलिए इस टाइप्स के जो पग मार्क्स होते हैं हम उनको क्या कहते हैं, सरफेस पग मार्क्स कहते हैं, क्योंकि इनमें कोई भी डिप्रेशन नहीं होता, ये ओनली फॉर्म होते हैं अकेले सरफेस पर, इसीलिए हम इस टाइप के जो पग मार्क्स होते हैं उनको बोलते हैं सरफेस पग मार्क्स। नेक्स्ट आता है negative print. ठीक, negative prints क्या होते हैं? Pug marks may also be produced by lifting dust और liquid material, in which case a negative print will be left on the surface. देखो, जब कोई सरफेस है हमारी, उस पर क्या है, डस्ट है या फिर कोई लिक्विड सब्सटेंस या फिर मटेरियल क्या है हमारा किसी भी सरफेस पर फैला पड़ा है, अगर वहां पर कोई एनिमल मूवमेंट करेगा तो जो वो डस्ट है या फिर कोई भी लिक्विड मटेरियल है वो उसको क्या कर लेगा, उस सरफेस से पिक कर लेगा। तो उस केस में क्या होगा, जो उसके नेगेटिव पग मार्क्स होंगे वो वहां पर फॉर्म हो जाएंगे। इसीलिए इस टाइप में, इस कंडीशन में जो पग मार्क्स बनते हैं उनको हम कहते हैं नेगेटिव पग मार्क्स या negative print. In India certain people are trained in this field. अब इंडिया में क्या होता है कि कुछ पीपल्स होते हैं जो कि पग मार्क्स की फील्ड में, उनको इंडिविजुअलाइज करने की फील्ड में, उनको आइडेंटिफाई करने के लिए बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड होते हैं, बहुत ही ज़्यादा उनको एक्सपीरियंस होता है और वो पग मार्क्स को देख के बता, बता देते हैं, उनको एक आइडिया लग जाता है कि ये किस एनिमल के हो सकते हैं, उनकी एज क्या हो सकती है, उसका सेक्स क्या हो सकता है। इसीलिए इस टाइप्स के जो पर्सन्स होते हैं इंडिया में, जो ट्रेंड होते हैं इस फील्ड में, उनको हम बोलते हैं खोजीज। Okay guys, we know that type of person, Khojis. Next, significance of pugmarks. तो गाइस अब हम जानेंगे कि पग मार्क्स का यूज क्या है, उनकी सिग्निफिकेंस क्या है। ठीक, Pugmarks of wildlife species are important evidence in the forensic analysis of species. जब हमें किसी भी एनिमल की, किसी भी एनिमल की species निकालनी है तो हम पग मार्क्स की हेल्प से, जब हम पग मार्क्स का forensic एनालिसिस करेंगे तो हम किस एनिमल्स की क्या species को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो जो pugmarks होते हैं वो forensic की फील्ड में एक बहुत ही अच्छा रोल प्ले करते हैं to identify the species of the animal. तो अब हम ये जानेंगे कि pugmarks की हेल्प से हम क्या-क्या स्टडी कर सकते हैं, किस किस चीज़ के लिए जो ये pugmarks हैं वो हेल्पफुल होते हैं, ठीक। तो determination of sex and age of the animal, किसी भी एनिमल का अगर हमें सेक्स जानना है, उसकी एज जाननी है, तो हम क्या करेंगे, pugmarks की स्टडी करेंगे और pugmarks की स्टडी करके हम उस एनिमल का सेक्स बता सकते हैं, एज बता सकते हैं, एज वेल एज हम उस एनिमल की species को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। साथ में ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि उस एनिमल की physical condition क्या है, ठीक। साथ के साथ हम उस एनिमल को इंडिविजुअलाइज भी कर सकते हैं। तो गाइस अब हमने जान लिया कि जो pugmarks होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं किसी भी एनिमल की species को निकालने के लिए, किसी भी सेक्स और एज को एनिमल की किसी, किसी भी एनिमल की सेक्स एंड एज को डिटरमाइन करने के लिए, किसी भी एनिमल की physical condition को आइडेंटिफाई करने के लिए और किसी भी इंडिविजुअल एनिमल को इंडिविजुअलाइज करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, pugmarks को यूज़ कर सकते हैं। गाइज अगर आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आ रहा हो तो please to like, share and comments on the video as well as SUBSCRIBE the channel. अब हम जानेंगे कि जब हम sex, age, physical condition of the animal etcetera, इसके साथ साथ हम pugmarks को और किस चीज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक। तो फॉर सेंसस, हम pugmarks को सेंसस की सेंसस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। सेंसस मीन्स गणना। जैसे हम जनसंख्या करते हैं, जनसंख्या की क्या करते हैं, गणना करते हैं, जनगणना करते हैं, ऐसे ही हम सेंसस करते हैं एनिमल्स के लिए, ठीक है। कि किसी पर्टिकुलर एरिया में किस टाइप के एनिमल की कितनी नंबर ऑफ पॉपुलेशन है, किस species के कितने नंबर ऑफ एनिमल्स वहाँ पे प्रेजेंट हैं, ओके, ये सब जानने के लिए, उनकी डेंसिटी क्या है, ये सब जानने के लिए हम क्या करते हैं, सेंसस निकालते हैं एनिमल्स का। The main objective of the wildlife census is to find out the density of the population, किस, किसी भी एनिमल की डेंसिटी, ठीक है, of the species and to procure basic data for its management, ठीक है। इसके मैनेजमेंट के लिए जो बेसिक डाटा होता है उसको भी क्या हम कर सकते हैं, pugmarks की हेल्प से निकाल सकते हैं। नेक्स्ट आता है movement pattern, also known as gait pattern, कि किसी पर्टिकुलर एनिमल ने किस डायरेक्शन में मूव किया है, ये भी हम pugmarks की हेल्प से बड़ी आसानी से क्या कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो on the basis of pugmarks we can determine the direction of animal movement, कि किसी एनिमल ने किस डायरेक्शन में मूव किया है, ये भी हम pugmarks की स्टडी की हेल्प से बता सकते हैं, because different animal animals move differently, जो को, uh, जो कि डिफरेंट एनिमल्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, डिफरेंटली मूव करते हैं और ये सब डिपेंड करता है ऑन their body mechanics, उनकी बॉडी मैकेनिक्स पर एंड उनके बिहेवियर पर। ठीक है गाइस, नेक्स्ट देखो जैसे इस पिक्चर में शो किया गया है कि देखो एनिमल इस डायरेक्शन में क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। ठीक है, क्योंकि ये पग मार्क्स यहाँ पे क्या है, आगे की साइड बढ़ रहे हैं, तो हम आसानी से इनको देख के बस बता सकते हैं कि जो एनिमल रहा होगा उसने इस डायरेक्शन में मूव किया होगा। नेक्स्ट, डिटर्मिनेशन ऑफ सेक्स। तो गाइस अब हम ये जानेंगे कि with the help of pug marks हम किसी भी एनिमल का सेक्स कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। The sex of an animal species can be determined by measuring the length and weight of full pug marks, pad and toe and some other distinct feature. मतलब अकॉर्डिंग टू दिस लाइन, uh, ये क्या कह रहा है कि जब हम, uh, जो फुल पग मार्क्स होता है उसकी लेंथ एंड ब्रीथ को मेजर करेंगे, उनकी पैड, uh, को देखेंगे, उनकी टो को मेजर करेंगे, या फिर उनके जो सम और भी ज़्यादा जो फीचर्स होते हैं उनको जब हम स्टडी करेंगे तो उनके बेस पर हम आसानी से सेक्स को डिटरमाइन कर सकते हैं किसी भी एनिमल के को। ठीक है, तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि हम पग मार्क्स को मेजर कैसे करेंगे। ठीक है, measurement of pug marks. Number first, pug mark length, also in short PML, P for pug, M for mark and L for length. Pug mark length. अब हम ये जानेंगे कि Pugmark Length को कैसे मेजर करेंगे। तो the distance between the tip of the farthest toe, farthest toe and to the base of the pad along the walk line. जब हम वॉक लाइन के अलोंग जाते हुए क्या करेंगे, जो फारदेस्ट टो है उस एनिमल की वहाँ से मेजर करेंगे to the base of the pad. Pad का जो बेस होगा उन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस होगी जब हम उसको मेजर करेंगे तो we called it pugmark length. Same as well as pugmark breadth, P for pug, M for mark, B for breadth. जब Pugmark Breadth को कैसे मेजर करेंगे, distance between the outer edge of the first toe and the last toe. जब हम फर्स्ट टो और लास्ट टो की जो दोनों टो के बीच की जो एज होगी उन दोनों के बीच का जब हम डिस्टेंस मेजर करेंगे then it is known as pugmark breadth. तो चलिए इमेज में देख लेते हैं। This is the farthest toe and this is the base of the pad. ठीक है, तो जब हम इन दोनों के बीच की जो लेंथ है उसको मेजर करेंगे then it is known as pugmark length. जैसे देखो गाइस इसमें बताया गया है यहाँ से this is the, this is the farthest toe and this is the base of the pad. जब हम इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है इसको मेजर करेंगे तो we called it pugmark length. As well as देखो ये क्या है, बाहर सबसे आउटर टो है। ठीक है, ये क्या है, सबसे outer edge of the first toe, ये फर्स्ट टो की क्या है, आउटर एज है। एज वेल एज ये क्या है, लास्ट टो की आउटर एज है। जब हम इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है उसको मेजर करेंगे, ठीक, यहाँ से और यहाँ तक, इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है उसको मेजर करेंगे then it is known as pugmark breadth. ठीक, तो गाइस समझ में आ गया कि हम pugmark length and breadth को कैसे मेजर करेंगे। ठीक, अब आता है male pugmark and female pugmark. अब हमने डिस्टेंस तो मेजर कर ली कि pugmark length क्या होती है, pugmark Breadth क्या होती है, लेकिन हमें ये कैसे पता चलेगा कि ये मेल का pugmark है या फिर फीमेल का? तो जान लेते हैं उसके फीचर्स क्या होते हैं guys. Male pugmark versus female pugmark. ठीक, जो male pugmarks are usually larger, जो मेल्स के जो pugmarks होते हैं वो क्या होते हैं, यूजुअली लार्जर होते हैं as compare to female pugmark, while the female pugmark are short as compare to male pugmark. ठीक है, जो मेल्स के जो pugmarks होते हैं वो क्या होते हैं, लार्जर होते हैं, और जो फीमेल के जो pugmarks होते हैं वो शॉर्ट होते हैं। ठीक, male pugmarks are nearly fit into the square, और जो मेल, अगर pugmark मेल का हुआ तो वो नियरली फिट हो जाएगा स्क्वायर शेप में, जबकि अगर whereas the female pugmarks nearly fit into the rectangle, और अगर वो फीमेल का हुआ तो वो जो फीमेल का pugmark है वो नियरली फिट होगा एज अ रेक्टेंगल में। तो next, the shape of the toe is more rounded. जो मेल्स की जो टो होती है और उनकी जो शेप होती है वो क्या होती है, राउंडेड होती है, जबकि जो फीमेल होती है उनकी टोज का जो शेप होता है वो होता है इलोंगेटेड। नेक्स्ट, जो टो के बीच में स्पेस होता है वो ज़्यादा होता है मेल pugmarks में, जबकि जो टो स्पेस है वो कम होगा in the case of female pugmarks. अब जो difference है PML मतलब कि pugmark length and pugmark breadth, pugmark length and pugmark जो ब्रीथ का जो difference है वो क्या होगा, लेस देन 1.5 होगा। अगर ऐसा है तो अगर pugmark length and pugmark breadth के बीच का जो डिस्टेंस है वो लेस देन 1.5 है, then we can say that it is male pugmark. ठीक, अगर यही डिस्टेंस ग्रेटर देन 1.5 है then we can say that कि it is the female pugmark. ठीक है गाइस, जो मेल का pugmarks होता है वो बड़ा होता है, फिट होता है नियरली स्क्वायर शेप में, जो टोज होती हैं वो राउंडेड होती हैं, जो टो के स्पेस जो होता है टो के बीच में वो ज़्यादा होता है, और उनकी जो pugmark length एंड जो pugmark Breadth होती है उनका डिस्टेंस क्या होता है, लेस देन 1.5। अगर ये ये हमारे फीचर्स हैं तो हम कहेंगे कि जो वो pugmarks है वो किसका है, मेल का है। ठीक है, मेल एनिमल का है। सेम इसी तरह से फीमेल pugmark होगा, उसमें क्या क्या क्वालिटीज़ होंगी कि जो pugmark है वो शॉर्ट होगा, जो उसका pugmark है वो नियरली फिट हो जाएगा रेक्टेंगल में, रेक्टेंगल शेप में, जो टोज होंगी वो इलोंगेटेड शेप की होंगी, और जो टो का स्पेस होगा वो क्या होगा, कम होगा। और जो difference है PML and PMB में, pugmark length and pugmark breadth, वो ग्रेटर देन 1.5 होगा, तो इस केस में हम क्या कहेंगे कि जो pugmark है वो फीमेल pugmark है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं।
देखो this is the male pugmark and this is the female pugmark. देखो हमने इसको फिट किया, ये था outer edge of, sorry farthest toe, this is the outer edge of the first toe, this is the last edge और this is the base, ठीक है। जब हमने इन सबको मिलाया तो ये देखो ये मेल pugmark वो नियरली स्क्वायर शेप में क्या हो गया, फिट हो गया, ठीक। अब ये फीमेल, ये था farthest toe, this is the outer edge of the first toe and this is the outer edge of the second toe, ठीक, and this is the base. देखो ये सबसे है तो यहाँ से जब हमने इसको मिलाया सबको तो ये नियरली फिट हुआ किसमें, रेक्टेंगल शेप में, ठीक। जैसे ही देखो टो है, ये टो जो है वो क्या है, राउंडेड शेप की है, ठीक है। और इधर देखो जो फीमेल pugmark है इसमें जो टोज है वो क्या है, इलोंगेटेड शेप की है। टोज के बीच में स्पेस है देखो वो कितना है, ज़्यादा है, है ना, as compare to female pug marks. देखो इनमें टो के बीच का स्पेस जो है वो कितना कम है, है ना। तो यही सारे फीचर्स हैं जिनके बेस पर हम बता सकते हैं कि ये मेल का pugmarks है या फिर फीमेल का। अब आता है front pug marks and hind pug marks, ठीक। फ्रंट मतलब कि आगे का pugmarks, हिंड मतलब कि पीछे का pug marks. Front pug marks are larger than the hind pug marks, ठीक है। तो ये कह रहा है कि जो फ्रंट pugmarks होते हैं, जो आगे के pugmarks होते हैं वो बड़े होते हैं as compare to hind pug marks, ठीक। Next, forward point of the two middle toes in front pugs are nearly at the same level. ये कह रहा है कि जो मिडिल टोज होती हैं, जो दो मिडिल टोज होती हैं और जो इनका फ्रंट होता है वो क्या होता है, nearly at the same level पर होता है, ठीक। जबकि जो forward point of the two middle toes in hind pugs, जो हिंड पग्स होता है उसमें जो टू मिडिल टोज होती है उनका जो फॉरवर्ड पॉइंट होता है वो क्या होता है, डिफरेंट लेवल पे होता है। तो गाइस चलिए हम इसको समझ लेते हैं कि ये कहना क्या चाह रहा है, ठीक है। देखो this is the front pug mark, ठीक। फ्रंट pugmark में इसने क्या बोला, जो दो मिडिल टोज होती है उनकी जो फॉरवर्ड एज होती है वो क्या होती है, एट द सेम लेवल पर होती है, ठीक है। देखो ये दोनों मिडिल टोज है, इनका ये फॉरवर्ड पॉइंट ये और इसका ये फॉरवर्ड पॉइंट ये, तो नियरली क्या है ये सेम लेवल पर है। जबकि हम जब हिंड pugmarks को देखेंगे, पीछे वाले pugmarks को देखेंगे, तो जो दो मिडिल टोज होती हैं उनका जो आउटर एज होता है या फिर फॉरवर्ड एज होता है, जैसे कि ये और ये, ठीक है, ये दोनों मिडिल टोज, इनका ये फॉरवर्ड एज है वो ये है, इन दोनों के बीच में देखो डिस्टेंस ज्यादा है एज कंपेयर टू फ्रंट, ठीक। बस तो ये यही समझाना चाह रहा था कि जो फ्रंट pugmark होता है वो बड़ा होता है as compare to hind pug marks, और जो फ्रंट pugmarks होता है उसमें जो मिडिल टोज होती है उनका जो फॉरवर्ड एज होता है वो नियरली सेम लेवल पर होता है, जबकि एज कंपेयर टू बैक ये जो पॉइंट होता है वो थोड़ा डिस्टेंस लेवल पर होता है।
नेक्स्ट चलते हैं कि हम जब pugmarks हैं, ठीक है, जो हमें थ्री डी नेचर के, टू डी नेचर के जो हमें pugmarks मिले हैं, हम उनको लिफ्ट कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आता है पी आई पी एस की हेल्प से। पी आई पी एस मतलब कि पग इंप्रेशन पैड्स, ठीक है। तो जो गाइस जो ये पग, pugmarks होते हैं, इनको कलेक्ट करने के लिए पग इंप्रेशन पैड आते हैं, इनकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, pugmarks को कलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है टाइगर ट्रेसर, ठीक है। जब प्रिंट टू डी नेचर के हैं तो हम उनको टाइगर ट्रेसर की हेल्प से क्या कर सकते हैं, ट्रेस कर सकते हैं। जैसे कि मान के चलो कोई आ, यहाँ पे इस सरफेस में हमें क्या मिला, इस सरफेस में हमें क्या मिला, कोई pugmark मिला, ठीक, ऐसे करके कोई pugmark मिला, मान लो ये pugmarks है, ठीक। अब क्या करेंगे कि इसके ऊपर हम टाइगर ट्रेसर को रख देंगे, इसके ऊपर क्या करेंगे हम टाइगर ट्रेसर को रख देंगे। सॉरी गाइज ये कटना नहीं चाहिए। ऐसे टाइगर ट्रेसर को हम यहाँ पे रख देंगे और उसके ऊपर जब हमें यहाँ से ये विजिबल होगा, क्योंकि जो टाइगर ट्रेसर होता है वो ट्रांसपेरेंट होता है, तो दिखेगा, तो हम इसको क्या कर लेंगे, ऊपर से इस पेपर के ऊपर क्या कर लेंगे, ट्रेस कर लेंगे, ठीक है। इस तरह से हम क्या करते हैं, टाइगर ट्रेसर की हेल्प से pugmarks को कलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है प्लास्टर ऑफ पेरिस। जब प्रिंट्स थ्री डी टाइप के होते हैं तो हम प्लास्टर ऑफ पेरिस की हेल्प से भी उनको क्या कर सकते हैं, कलेक्ट कर सकते हैं। और सबसे बढ़िया मेथड आता है डिजिटल फोटोग्राफी। फोटोग्राफी की हेल्प से हम चाहे वो थ्री डी नेचर के हों चाहे वो टू डी नेचर के हों, दोनों को ही कलेक्ट कर सकते हैं। Thank you guys. अगर आप लोगों को मेरा आज का वीडियो पसंद आया हो तो please do like, share and comments on the video as well as subscribe the YouTube channel. Thank you guys.